नमस्कार दोस्तों, सभी ईपीएस 95 पेंशन धारकों का Tech Support Pradeep YouTube channel में एक बार फिर से स्वागत करते हैं। दोस्तों हाजिर हो गए हैं एक और नया अपडेट लेके आप सभी ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए ईपीएस 95 पेंशन बढ़ोतरी को लेकर ईपीएस 95 पेंशन से संबंधित। जी हां दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में ईपीएस 95 पेंशन के जो केस लिस्टेड है उस पर सुनवाई होनी है, तो उसी से संबंधित एक बड़ा अपडेट है आप सभी ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए। और आने वाले दिनों में आपको जो है एक बड़ा फैसला सुनने को मिल सकता है ईपीएस 95 पेंशन से संबंधित। बताऊंगा, कंप्लीट जानकारी दूंगा ईपीएस 95 पेंशन से संबंधित अब जो है क्या नया अपडेट निकल के आ रहा है। उससे पहले अगर आप भी ईपीएस 95 पेंशनर्स हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको ईपीएस 95 पेंशन से संबंधित लगातार अपडेट मिलते रहे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए जान लेते हैं पूरी डिटेल से इस नए अपडेट के बारे में। दोस्तों अपडेट आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ईपीएफ पेंशन केस वेतन के समानुपात में पेंशन पर हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट ने 17 अगस्त को सूचीबद्ध की। दोस्तों इस अपडेट के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार यानी कि 12 अगस्त को भारत संघ और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ द्वारा दायर याचिकाओं के उस बैच की सुनवाई स्थगित कर दी जिसमें कहा गया था कि कर्मचारियों की पेंशन को पंद्रह हजार रुपए तक सीमित नहीं किया जा सकता और यह अंतिम आहरित वेतन के समानुपाती होना चाहिए। मामले की सुनवाई 17 अगस्त 2021 से प्रतिदिन के आधार पर की जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो काफी सारे कमेंट हमें देखने को मिल रहे थे, पूछ रहे थे कि जो 17 अगस्त 2021 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी, क्या उसी दिन जो है फैसला आ जाएगा या फिर जो है लगातार सुनवाई चलेगी। तो यहाँ पर देख सकते हो मामले की सुनवाई 17 अगस्त 2021 से प्रतिदिन के आधार पर की जाएगी, यानी कि लगातार सुनवाई चलेगी। अब जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट जो है नई डेट कई महीनों की नहीं देगा, तो यहां पर अब जो सुनवाई होगी प्रतिदिन के आधार पर की जाएगी 17 अगस्त 2021 से। और दोस्तों इसके साथ साथ न्यायमूर्ति यू यू ललित और न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी की पीठ ने मामले की सुनवाई स्थगित करते हुए कहा, हम इस मामले को हिस्सा सुनवाई के रूप में चिन्हित करेंगे और हम इसे मंगलवार को एक के रूप में रखेंगे। इस स्तर पर हम कुछ भी करने में समक्ष नहीं होंगे, लेकिन इसे केवल हिस्सा सुनवाई के रूप में सूचीबद्ध करेंगे। हम लीड मामले और मुख्य मामले में पेश होने वाले किसी भी वकील को हम पहले सुनेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो एक और बड़ी खबर है यह है कि अब यहाँ पर एक और लेटेस्ट अपडेट ये है कि न्यायमूर्ति यू यू ललित और न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी की पीठ ने यहाँ पर कहा है कि हम लीड मामले और मुख्य मामले में पेश होने वाले किसी भी वकील को हम पहले सुनेंगे। न्यायमूर्ति यू यू ललित और न्यायमूर्ति के एम जोसेफ की पीठ ने 25 फरवरी 2021 को यह निर्दिष्ट करते हुए कि मामले को दिन प्रतिदिन के आधार पर सुना जाएगा और प्रमुख मामलों को सूचीबद्ध करते हुए केरल, दिल्ली और राजस्थान के उच्च न्यायालयों को फैसले को लागू नहीं करने पर केंद्र सरकार और ईपीएफओ के खिलाफ अवमानना कार्रवाई शुरू करने से प्रतिबंधित कर दिया था।
अदालत ने अपने आदेश में कहा कि आगे विचार करने तक उपरोक्त चार श्रेणियों के मामले में पारित किसी भी आदेश को लागू करने के लिए कोई अवमानना आवेदन नहीं लिया जाएगा। न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित, न्यायमूर्ति हेमंत गुप्ता और न्यायमूर्ति रविंद्र भट्ट की बेंच ने 29 जनवरी 2021 को केंद्र सरकार और ईपीएफओ को राहत देते हुए केरल हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर विशेष अनुमति याचिका को खारिज करने के अपने आदेश को वापस ले लिया था, जिसने कर्मचारी पेंशन संशोधन योजना 2014 को रद्द कर दिया, जिसमें अधिकतम पेंशन योग्य वेतन को पंद्रह हजार रुपए प्रति माह तक सीमित कर दिया था और प्रारंभिक सुनवाई के लिए भारत संघ और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन द्वारा उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ दायर एसएलपी को 25 फरवरी 2021 को सूचीबद्ध किया था। केंद्र सरकार का तर्क था कि उच्च न्यायालय द्वारा जारी निर्देशों के परिणाम स्वरूप कर्मचारियों को पूर्वव्यापी रूप से लाभ प्रदान किया जाएगा, जो बदले में बहुत असंतुलन पैदा करेगा। तो दोस्तों ये एक लेटेस्ट अपडेट है सभी ईपीएस 95 पेंशन धारकों के लिए। वेतन के समानुपात में पेंशन पर हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट ने 17 अगस्त को सूचीबद्ध की है। और यहाँ पर देख सकते हो अब जो है मामले की सुनवाई 17 अगस्त 2021 से प्रतिदिन के आधार पर की जाएगी। अब जो ईपीएस 95 पेंशनर्स हैं उनको ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पहले जो डेट दी जाती थी एक महीने के बाद, दो महीने के बाद, अब जो है डेट, नई डेट लंबे समय की जो है नहीं दी जाएगी, लगातार मामले की सुनवाई होगी। बट यहाँ पर न्यायमूर्ति जी ने यह भी कह दिया कि हम लीड मामले और मुख्य मामले में पेश होने वाले किसी भी वकील को हम पहले सुनेंगे। तो दोस्तों ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा था माननीय सुप्रीम कोर्ट से। काफी सारे कमेंट हमें मिल रहे थे कि 17 अगस्त 2021 से प्रतिदिन के आधार पर सुनवाई होगी या फिर नहीं होगी, और इसके साथ साथ जो है हमें पूरी डिटेल से बताया इस अपडेट के बारे में। तो ये अपडेट है। अब देखने वाली बात ये होगी कि 17 अगस्त 2021 को माननीय सुप्रीम कोर्ट जब सुनवाई करेगा तो क्या डिसीजन आता है और अगली तारीख कौन सी देता है, दूसरे दिन लगातार सुनवाई जारी रखेगा। जो भी डिसीजन आएगा, जो भी नया अपडेट आएगा, हम आपके साथ हमेशा की तरह वीडियो के माध्यम से सारे अपडेट शेयर करते रहेंगे, जिससे कि आपको पता रहे कि ईपीएस 95 पेंशन बढ़ोतरी को लेकर क्या-क्या जो है अपडेट चल रहे हैं, कहां तक बात पहुंची है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।